पहले तो भारत ने चीन को 118 नए चीनी एप्स पर प्रतिवंद की जंजीरे पहना दे और अब जापान ने भी उसकी दुखती रख पर हाथ रख दिया है भारत के साथ चीन के खलाफ कदम ताल कर रहे जापान ने अब फैसला किया है कि जितनी भी जापानी कमपनिया चीन में काम कर रही है अगर वो चीन को छोड़कर भारत आती है तो जापान की सरकार उन्हें 22.1 करोट डॉलर तक की सबसिड़ी देगी मतलब साफ है जापान अब चीन को भेगा भेगा कर धो रहा है दरसल जापान ने इसके लिए अपना पहला कदम अप्रेल में ही उठा लिया था और अब जाकर जापानी सरकार ने भी उसे अमली जम्मा पहना दिया है जापान ने ये फैसला इसलिए लिया तकि उसके देश की निर्भरता चीन पर कम हो सके इतना ही नहीं जापान सरकार ने पहले ही ये घोशना कर दी थी कि वो चीन से बाहर जाने वाली कमपनियों को सबसिड़ी देगा वैसे लद्दाक में चीन का दाव उल्टा पड़ गया और अब उसे अमेरिका जापान इतने जटके दे रहे हैं कि उसे पसीने आ रहे हैं क्योंकि इससे पहले चीन को चौतरपा घेर ने और उसको दुनिया से अलग थलग करने के लिए ना सिर्भ भारत बलकि आस्ट्रेलि की गई थी और अब जापान से निकलने वाली कमपनियों के लिए 22.1 करोड डॉलर तक की सबसीडी का एलान जापान की सरकार ने कर दिया है मतलब इतना रहत कोश जापान ने सिर्फ चीन से निकलने वाली अपनी कमपनियों के लिए रखा है भारत के साथ LAC पर जारी गतिरो जो कि आने वाले समय में और भी बढ़ सकते हैं जापान का ये फैसला चीन पर बड़ी आर्थिक चोट का इशारा है वो जितना जदा चलाग बनने की कोशिश कर रहा था अब उसे उतना ही नुखसान उठाना पड़ रहा है चीन ने सपने भी नहीं सोचा होगा कि भारत के एक कैमपेंज से पूरी दुनिया में ये आंदोलन का रूप ले लेगा और चीन को खून के आसूरेनों के मजबूर होने पड़ेंगे चीन समझ नहीं पा रहा कि उस पर अगला हिश्ट्राइक कहां से और कैसे होगा अमेरिका से जापान से या फिर भारत से फिलहाल चीन को अब बिल्खुल समझ में आ गया होगा कि उसने भारत से जो पंगा लिया है उसका खाम्याजा उसे इस कदर उठाना पड़ रहा है Bureau Report भारत तक